नमस्कार मैं निख़त बोल्सकाई में आपका स्वागत करती हूँ किड्नी हमारी शरीर का एक जरूरी अंग में से एक होता है जब हमारी किड्नी हेल्दी रहती है तो हम भी स्वस्थ महसूस करते हैं किडनी शरीर से यूरिन के जरीए वेस्ट को शरीर से बाहर निकालने का काम करती है इसके अलावा किडनी शरीर में सोडियम, पुटैसियम और एसिड की मातरा को भी कंट्रोल करती है किडनी में थोड़ी सी भी गड़बड़ी हमारे हेल्थ को बुरी तरह से नुकसान कर सकती है कई लोगों को किडनी का साइस छोटे होने की समस्या रहती है इस तेती में वैक्ती की डेली रूटीन पर भी असर पड़ सकता है इस समस्या को Medical Term में Kidney Atrophy भी कहा जाता है By Kidney आमतोर पर थोड़ी बड़ी होती है यानि दाई Kidney से थोड़ी उची होती है Kidney का ओसत अकार 10 से 12 सेंटीमिटर के बराबर होता है इसे Renal Atrophy भी कहा जाता है क्या है Kidney Atrophy? Kidney Atrophy का मतलब है Kidney का Size समाने से छोटा होना यह तब हो सकता है जब Kidney का वै हिस्सा जनम से ही विक्सित नहीं होता है Kidney का Size छोटे होने के लग्षन Kidney का Size छोटे होने पर कुछ लग्षन नजर आने लगते हैं इसमें urn pass करते समय दर्द होना, पेट में दर्द, कमर में दर्द, पेशाब में खून आना, बार बार पेशाब आना, तुअचा में खुजली होना, जैसे लक्षन नजर आने लगते हैं इसके साथ किड़नी मासपेश्यों में एठन, हाथ और पैरों में सूजन भी हो सकती है कुछ स्थिती में किड़नी अपना काम करना भी धीमा करने लगती है तो कभी हो सकता है कोई लक्षन नजर भी ना आए किड़नी का साइज छोटा होने के कारण किडनी में पथरी, किडनी की पथरी भी किडनी के साइज छोटा होने के कारण हो सकती है यह किडनी के काम में रुकावट करता है, इसे तुरत इलाज की जरूरत होती है किड्नी में infection लंबे समय तक किड्नी में infection रहने की वज़ा से भी किड्नी का size छोटा हो सकता है यूरिनेरी ट्रैक्ट में रुकावत जब यूरिनेरी ट्रैक्ट ब्लॉक होता है तो इसे किड्नी पर दवाब पड़ता है और नेफ्रोन को नुकसान पहुंचाता है इस वीडियो में इतना ही और भी ऐसी वीडियो के लिए सब्सक्राइब करना न भूले बोल्ड स्काई को